हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि जो kilogram का प्रश्न होता है, इसे हल कैसे किया जाता है। तो देख सकते हैं पर एक प्रश्न है, एक के जी का दाम अस्सी रुपये है तो तीन सौ ग्राम, साढ़े चार सौ ग्राम, दो के जी साढ़े सात सौ ग्राम का दाम कितना होगा? देखिए इस प्रश्न को हल करना बिल्कुल आसान है। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे एक के जी का दाम, एक के जी का दाम कितना है, वह देखिए है अस्सी रुपये। तो इसको हम लोग सबसे पहले लिखेंगे। अब आपको सबसे पहले सौ ग्राम के दाम को निकालना है। तो सौ ग्राम के दाम को निकालने के लिए जो एक के जी का दाम होता है, इसमें आपको दस से भाग लगाना है। देखिए दस से अस्सी में भाग लगाएं तो यह लग जाएगा आठ बार में, यानी देखिए सौ ग्राम का दाम कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा आठ रुपये। देखिए दस से भाग इसलिए लगाया जाता है क्योंकि सौ ग्राम के जो बटखारे होते हैं वह दस रहने के बाद वह एक के जी के बराबर होता है। देखिए जैसे ही सौ ग्राम का दाम निकल जाएगा, देखिए हम लोग सबसे पहले तीन सौ ग्राम के दाम को निकालेंगे। तो देखिए तीन सौ ग्राम के दाम को निकालने के लिए यहाँ पर जो सौ ग्राम का दाम आएगा, इसमें आपको तीन से गुना कर देना है, यानी आठ से गुना तीन में करें तो यह हो जाएगा चौबीस रुपये। यानी एक के जी का दाम अस्सी रुपये है तो तीन सौ ग्राम का दाम कितना होगा, वह हो जाएगा चौबीस रुपये। तो चलिए अब हम लोग साढ़े चार सौ ग्राम के दाम को निकालने के लिए सीख लेते हैं। देखिए यहाँ पर सौ ग्राम का दाम कितना है, वह है आठ रुपये। तो देखिए हम लोग सबसे पहले चार सौ ग्राम के दाम को निकालेंगे। तो चार सौ ग्राम के दाम को निकालने के लिए यहाँ पर देखिए जो सौ ग्राम का दाम होगा, इससे हम लोग चार में गुना करेंगे। आठ से गुना चार में करें तो यह हो जाएगा बत्तीस। देखिए यह जो बत्तीस है, यह है चार सौ ग्राम का दाम। अभी भी देखिए यहाँ पर पचास ग्राम का दाम को निकालना बाकी है। तो देखिए पचास ग्राम का दाम को निकालने के लिए आपको यहाँ पर लिखना है सबसे पहले पचास ग्राम को। देखिए सौ ग्राम का आधा वह होता है पचास ग्राम। सौ ग्राम का दाम देखिए आठ रुपये, तो पचास ग्राम का दाम कितना होगा, वह हो जाएगा चार रुपये। अब आपको देखिए बत्तीस को और चार को आपस में जोड़ना है, यानी देखिए यह जो बत्तीस है यह है चार सौ ग्राम का और यह देखिए चार है, यह है पचास ग्राम का। बत्तीस और चार को जोड़ें तो यह हो जाएगा छत्तीस। यानी अगर एक के जी का दाम अस्सी रुपये है तो साढ़े चार सौ ग्राम का दाम कितना होगा, वह हो जाएगा छत्तीस रुपये। तो आप लोग इसे भी अच्छे तरह से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम लोग दो के जी साढ़े सात सौ ग्राम का दाम को भी निकालने के लिए सीख लेते हैं। देखिए सबसे पहले हम लोग दो के जी के दाम को निकालेंगे। देखिए एक के जी के दाम कितना था, एक के जी के दाम है अस्सी रुपये। तो दो के जी के दाम को निकालने के लिए हम लोग अस्सी में दो से गुना करेंगे। दो से गुना आठ में करें या हो जाएगा सोलह। इसके अंत में देखिए एक जीरो है तो यहाँ पर एक जीरो लग जाएगा, यानी दो के जी का दाम कितना हो गया, वह हो गया एक सौ साठ रुपये। अब देखिए आपको सबसे पहले यहाँ पर लिखना है सौ ग्राम का दाम। सौ ग्राम का दाम कितना था, वह था आठ रुपये। अब देखिए यहाँ पर साढ़े सात सौ ग्राम का दाम को निकालना है, तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे सात सौ ग्राम का दाम। तो सात सौ ग्राम का दाम को निकालने के लिए जो सौ ग्राम का दाम होगा इसमें हम लोग सात से गुना करेंगे। सात से गुना आठ में करें तो यह हो जाएगा छप्पन। यह देखिए हो गया सात सौ ग्राम का। अभी भी देखिए यहाँ पर पचास ग्राम का दाम को निकालना बाकी है। तो देखिए पचास ग्राम का दाम को निकालने के लिए आपको यहाँ पर लिखना है पचास ग्राम को, और देखिए सौ ग्राम का आधा होता है पचास ग्राम, यानी पचास ग्राम का दाम कितना होगा, वह हो जाएगा आठ का आधा, यानी वह हो जाएगा चार रुपये। अब देखिए यहाँ पर जो भी संख्या है इसको आपस में जोड़ना है, यानी एक सौ साठ, छप्पन और चार को। देखिए चार और छः को जोड़ें यह होगा दस का जीरो और हासिल होगा एक। छः और पाँच को जोड़ें यह होगा ग्यारह और एक था हासिल तो यह होगा बारह का दो और एक हो जाएगा हासिल। यहाँ पर देखिए एक है और एक था हासिल तो वह हो जाएगा दो, यानी एक के जी का दाम अस्सी रुपये है तो दो के जी साढ़े सात सौ ग्राम का दाम कितना होगा, वो हो जाएगा दो सौ बीस रुपये। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो इस तरह का kilogram के प्रश्न होते हैं इसे हल कैसे किया जाता है।